नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं सब? आज मुकाबला जो है वो बहुत ही दमदार, बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है, क्योंकि 29 साल का रिकॉर्ड टूट सकता है। जी हाँ उनतीस साल के दौरान टीम इंडिया, जी हाँ साउथ अफ्रीका में आज तक टेस्ट सीरीज़ नहीं जीती है और ये तीसरा टेस्ट है और इस सीरीज़ का आखिरी टेस्ट है, जो जीतेगा वो सीरीज़ अपने नाम करेगा। जी हाँ साउथ अफ्रीका दूसरी मैच जीत ली है, टीम इंडिया पहला मैच टेस्ट का जीत ली थी बहुत ही बेहतरीन तरीके से। दूसरा टेस्ट मुकाबला जो हुआ वो साउथ अफ्रीका ने जीता, साउथ अफ्रीका ने भी बहुत ही अच्छे से जीता, सात विकेट से जीता और टीम इंडिया 113 रनों से जीती थी। लेकिन दूसरे टेस्ट मैच में जी हाँ विराट कोहली को इंजरी हो गई थी, चोट लग गई थी, जिसके कारण विराट कोहली नहीं खेल पाए थे और अभी इंजरी से बाहर हैं, तो तीसरे टेस्ट मैच जी हाँ विराट कोहली खेल सकते हैं। जी हाँ तीसरा टेस्ट मैच जो है वो विराट कोहली खेल सकते हैं, वैसे पूर्ण रूप से भी फैसला नहीं आया। चलिए आप लोग बीच बात करते हैं, आप लोग को बता देते हैं कि टीम इंडिया की, जी हाँ टीम इंडिया की जो प्लेइंग इलेवन है वो कौन सी हो सकती है। जी हाँ के राहुल, मयंक अग्रवाल, चेतेश्वर पुजारा, विराट कोहली, अजिंक्य रहाणे, ऋषभ पंत, आर अश्विन, जी हाँ रविचंद्र अश्विन, शार्दुल ठाकुर, मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह और ईशांत शर्मा। जी हाँ बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बढ़िया बढ़िया प्लेयर हो सकते हैं आज की टीम में। और टीम इंडिया आज का जो मैच है वो अगर जीतेगी तो एक बहुत ही बड़ा रिकॉर्ड टूटेगा, उनतीस साल का रिकॉर्ड टूटेगा और ये सीरीज अपने नाम कर लेगी, टेस्ट का ये सीरीज अपना नाम कर लेगी। लेकिन टेस्ट सीरीज काफ़ी ज़्यादा, जी हाँ काफ़ी ज़्यादा भी लगातार टेस्ट सीरीज टीम इंडिया जीत रही है। जी हाँ ऑस्ट्रेलिया से भी जीती और बहुत सारी टीमों से जीती, इंग्लैंड से भी जीती। और अब रही बात साउथ अफ्रीका की, तो साउथ अफ्रीका से भी जीत सकती है और एक कमाल, एक धमाल मचा सकती है। चलिए पूरी डिटेल आप लोग को देते हैं। मैच आज है, आज दो बजे से स्टार्ट है। जी हाँ दो बजे से ये मैच खेला जाएगा और आप लोग अपने स्टार स्पोर्ट के नेटवर्क पे देख सकते हैं। एक बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही तगड़ा मैच। साउथ अफ्रीका की जो प्लेइंग इलेवन होगी, डीन एल्गर, जी हाँ एडन मार्करन और कीगन पीटरसन, साथ में ऋषि वेंडर डुशन, जी हाँ टेम्बा बावुमा, कैली वेरियन और मार्को जेंसन, जी हाँ कागिसो रबाडा, केशव महाराज, लुंगी नेगिडी, जी हाँ ड्यूने ओलिवेरा। जी हाँ बहुत ही बेहतरीन इसकी भी यानी साउथ अफ्रीका की भी प्लेइंग इलेवन है। और जी हाँ दूसरा टेस्ट मैच जीता था, सात विकेट से जीता था, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया था टीम ने और टीम इंडिया का भी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहा है। दोनों टीम का दोनों मैचों में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। दो टेस्ट मैच हो चुका है, तीसरा और आखिरी टेस्ट मैच है। तो चलिए देखते हैं आखिरकार कौन सा, जी हाँ कौन सी टीम जीत हासिल करती है। आप लोग अपना कमेंट नीचे करके बताएं, जी हाँ अपना कमेंट बॉक्स में राय दें। मैं फिर उन लोग आप लोग से दूसरी वीडियो को लेकर के, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।